Hello everyone, my name is Aishwarya Mishra. Welcome back to my YouTube channel radiation technology. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है MCQs on CT scan part two. Part two इसलिए क्योंकि हम इसका पार्ट वन पहले मेरी प्रीवियस वीडियो में बता चुके हैं, क्यों ये MCQs की एक सीरीज़ है जो हमने स्टार्ट करी है for radio for different kind of radiographer exam, जैसे कि AIIMS, PGI, ESIC, railway, GMC, RSMSSB, DSSB, UPSSC और भी बहुत सारे जिस जो भी radiographer एग्जाम्स होते हैं for the vacancy of radiographers, for the posting of radiographers, उनके लिए ये एक सीरीज़ स्टार्ट करी है हमने MCQs की। जो इसका आज पार्ट टू है वो है टॉपिक है ct scan, जो कि सब्जेक्ट है recent advances का। ठीक है, अगर आपको कोई और टॉपिक पे भी MCQs चाहिए तो आप मुझे comment section में कमेंट करके सजेस्ट सजेशंस दे सकते हैं आपकी कि हमें इस टॉपिक पर MCQs का वीडियो चाहिए। तो आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं ct scan पे। पहला जो आपको पता है, इससे जो प्रीवियस वीडियो था उसके अंदर मैंने जाते हुए एक क्वेश्चन आपको पुटअप करके गई थी कि ct scan के डिस्कवर का नाम आप मुझे बताइए कि ct scan को डिस्कवर किसने किया था। तो जो आज का जो पहला क्वेश्चन है वो उसी क्वेश्चन पे बेस्ड है। Who was the first to incorporate digital imaging with the CT scanner? Option A Paul Lauterbur, option B Godfrey Hounsfield, option C Saul Needleman, option D M Paul Kapp. यानी ऐसा कौन था जो सीटी स्कैनर को जिसने डिजिटली डिजिटल इमेजिंग में इनकॉर्पोरेट किया था, यानी यूज़ किया था फर्स्ट टाइम। या फिर इसका जो बेसिकली जो ये कहना चाह रहा है क्वेश्चन वो ये है कि ct scan को डिस्कवर किसने किया था। ये इसका आंसर होगा option B Godfrey and Hounsfield. आप में से बहुत सारे लोगों ने इसका ये ऑप्शन आंसर में लिखा था, comment section में कमेंट करके मुझे बताया था, बट बहुत सारे लोगों ने ये आंसर नहीं दिया था। तो प्लीज़ आप मुझसे इंगेज होइए comment section पे। comment section में जो भी मैं आपसे क्वेश्चन पूछती हूँ उसका आंसर दीजिए, तो आप लोगों को भी क्लास इंटरेस्टिंग लगेगी। तो who was the first to incorporate digital imaging with the CT scanner, या फिर who was the one who discovered the CT scan, वो था sir Godfrey and Hounsfield. Next question, a series of den- tissue density values that evolved for CT measurement is called uh, unit. Option A Hounsfield, option B SI, option C attenuation, option D all of the above. कि एक ऐसी टिश्यू डेंसिटी सीरीज वैल्यूज की सीरीज जो कि सीटी मेजरमेंट्स के लिए काम में आती है, उसे अपन ने क्या कहा था। ये मैंने ये क्वेश्चन मैंने आपको पिछले आ, उसमें भी पिछले वीडियो में भी बताया था कि जो सीटी मेजरमेंट्स के लिए जो डेंसिटी वैल्यूज़ को मेजर करने के लिए जो यूनिट होती है उसे हॉन्सफील्ड यूनिट कहा जाता है। Option A will be the answer, जो कि नाम पड़ा है सर गॉडफ्रे एंड हॉन्सफील्ड, जो कि इसके डिस्कवरर थे, उसके नाम पर इसे नाम दिया गया है हॉन्सफील्ड यूनिट। हॉन्सफील्ड यूनिट को अपन कह सकते हैं सीटी वैल्यूज़ भी इसे कहा जाता है। इसका दूसरा नाम जो है वो सीटी वैल्यूज़ भी होता है। तो क्या इसका आंसर हो गया option A Hounsfield.
Next question is CT is able to differentiate between tissues with similar densities compared with conventional radiography due to कि ऐसी सीटी जो है, इसका ऑप्शन है digital magnification, B the use of computer for data processing, C improved contrast resolution, D axial slices. कि इसका क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है कि जो सीटी जो है जो सिमिलर डेंसिटी के जो टिश्यूज होते हैं उनको डिफ्रेंशिएट करने कर सकती है आराम से कंपेयर टू कन्वेंशनल Radiography. और ऐसा क्यों हो रहा है? तो इसका जो आंसर होगा option C, improved contrast resolution. जो ct scan है उसमें जो है कंट्रास्ट रेजोल्यूशन, पहली बात तो ऐसी कैपेबिलिटी जो सेम डेंसिटी के, सेम डेंसिटी मान लीजिए ये इसकी भी डी है और इसकी भी डी है, सेम डेंसिटी के टिश्यूज को डिफ्रेंशिएट कर सके, इस प्रॉपर्टी को हम कहते हैं कॉन्ट्रास्ट रेजोल्यूशन, ठीक है। और ये इसके अंदर जो ct scan है वो अच्छे से कर सकता है, इसके अंदर इंप्रूव्ड कॉन्ट्रास्ट रेजोल्यूशन है कंपेयर टू कन्वेंशनल Radiography. तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है streak artifacts on CT scan, CT image are usually due to. जो स्ट्रीक आर्टिफैक्ट होते हैं, ये आर्टिफैक्ट मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी समझाया है क्या होता है। Streak artifacts on CT image are usually due to option A beam hardening, option B bone soft tissue interference, C ball gas, D metal clips. Streak artifact के बारे में मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में समझाया था कि अगर किसी भी बॉडी पार्ट पे या फिर किसी भी पार्ट ऑफ इंटरेस्ट जो कि इमेज किया जा रहा है ct scan के द्वारा, उसके अंदर कोई भी अगर डेंस मटेरियल या फिर कोई भी बाहरी कोई भी फॉरेन मटेरियल होगा, ठीक है, तो उसके कारण या फिर जिसकी डेंसिटी ज़्यादा होगी उसके कारण जो आर्टिफैक्ट्स होते हैं उसे हम स्ट्रीक आर्टिफैक्ट कहते हैं। तो इसका आंसर होगा metal clips, option number D. Beam hardening इसलिए नहीं होगा, बीम हार्डनिंग जो होता है एनर्जी में चेंजेस के कारण होता है, बोन सॉफ्ट टिश्यू इंटरफेरेंस के कारण बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि ये इसके कारण आता है। ये आता है कि अगर हाई डेंसिटी की कोई हाई डेंसिटी का कोई मटेरियल, हाई डेंसिटी का कोई मटेरियल प्रेजेंट है इमेजिंग पार्ट पर, जैसे कि अगर क्लिप्स लगी हुई है या फिर क्या बोलते हैं कोई भी ज्वेलरी पहनी हुई है, किसी भी टाइप का फॉरेन पार्टिकल अगर रखा हुआ है, उसके कारण जो आर्टिफैक्ट होते हैं उसके कारण जो लाइन्स बनती है वो ब्राइट एंड ब्राइट और डार्क बहुत टाइप की लाइन्स बनती है, उन्हें स्ट्रीक आर्टिफैक्ट्स कहा जाता है। तो इसका आंसर होगा option D metal clips. Next question है, in computed tomography how does the X-ray tube move? Option A in a full circle around the patient, option B back and forth in a half circle under and around the patient, option C side to side in a horizontal plane over the patient, option D none of this. तो क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है, कंप्यूटर टोमोग्राफी या फिर ct scan में एक्सरे ट्यूब का जो मूवमेंट है वो क्या कैसे होता है? तो इसका आंसर होगा option A in a full circle around the patient. आपको पता है कि जो गैंट्री होती है, ct scan की गैंट्री होती है, इस टाइप से काउच होता है, दो जो कंप्यूटर जो एक्सरे इसके अंदर इस गैंट्री के अंदर जो होते हैं एक्सरे ट्यूब प्रेजेंट होती है। एक्सरे ट्यूब कहाँ प्रेजेंट होगी? गैंट्री के अंदर। तो एक्सरे ट्यूब जो होती है सीटी के अंदर, ct scan के अंदर पूरे पेशेंट के अराउंड फुल सर्किल में मूवमेंट करती है, ठीक है। तो इसका आंसर होगा option A full circle around the patient. Next question होगा, Slice thickness can also be expressed as which of the following, कि जो स्लाइस थिकनेस है उसको और किस टाइप से अपन और किस नाम से जानते हैं। Option A dose profile, option B low contrast resolution, option C resolution profile, option D sensitivity profile. तो इसका आंसर जो होगा वो होगा option number D sensitivity profile. Slice thickness को अपन स्लाइस सेंसिटिविटी प्रोफाइल या फिर सेंसिटिविटी प्रोफाइल या फिर S S P slice sensitivity profile के नाम से भी जानते हैं, जो भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है किसके लिए, रिजोल्यूशन के डिटर्मिनेशन के लिए कि, कि कितना अच्छा रिजोल्यूशन होगा वो डिपेंड किस पे करेगा, स्लाइस सेंसिटिविटी प्रोफाइल या फिर सेंसिटिविटी प्रोफाइल पर। इसका जो बेसिक मतलब होता है वो होता है स्लाइस थिकनेस, स्लाइस की क्या थिकनेस है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, sorry, a artifact is caused by attenuation of the beam as it passes through the patient. Option A beam hardening, option B ring, option C star, option D streak. कि एक क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है कि एक ऐसा आर्टिफैक्ट जो कि पेशेंट से पास होती हुई बीम के एटेन्यूएशन के कारण होता है, ठीक है, तो वो कौन सा आर्टिफैक्ट होगा? इसका आंसर होगा ऑप्शन ए बीम हार्डनिंग। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया था कि बीम हार्डनिंग आर्टिफैक्ट जो होता है वो कैसे होता है कि different kind of energy, different kind of energy of the beam if if will be if will pass the patient, तो क्या होगा कि उसके कारण जो आर्टिफैक्ट होंगे वो बीम आर्टिफैक्ट होते हैं। देखिए option number B ring artifact क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि रिंग आर्टिफैक्ट मैंने आपको बताया था कि डिटेक्टर के मिस कैलिब्रेशन के कारण होता है, डिटेक्टर के मिस कैलिब्रेशन के कारण होता है। स्ट्रीक या स्टार आर्टिफैक्ट, इन दोनों का मतलब एक ही होता है। ये क्या होता है, फॉरेन फॉरेन पार्टिकल या फिर कोई मेटल का पार्टिकल होता है या हाई डेंसिटी पार्टिकल होता है, उसके कारण होता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए बीम हार्डनिंग। इसके अंदर different kind of energy attenuate करती है थ्रू द पेशेंट, तो इस आर्टिफैक्ट को अपन बीम हार्डनिंग आर्टिफैक्ट कहते हैं। Next question will be during CT image beam hardening artifacts क्या होता है ड्यू टू सीटी। अभी अभी मैंने आपको प्रीवियस क्वेश्चन में ही बताया है। Option A are due to the poly energetic beam, option B can be corrected by pre processing, option C produce CT number higher in the periphery, option D result in brighter pixels in the centre of the patient. कि इसका मतलब क्या है कि सीटी इमेज में जो बीम आर्टिफैक्ट है वो किसके कारण होता है, मैंने आपको बताया कि पॉली एनर्जेटिक बीम कि जो पेशेंट के थ्रू अलग अलग different kind of energy attenuate होगी या पॉली एनर्जेटिक बीम होगी तो उसके कारण जो आर्टिफैक्ट प्रोड्यूस होगा उसे बीम हार्डनिंग आर्टिफैक्ट कहते हैं। और नहीं, सेकंड ऑप्शन गलत होगा कि ये प्री प्रोसेसिंग के द्वारा करेक्ट नहीं किया जा सकता है। सो ऑप्शन सी भी गलत है कि इसमें ऐसा कोई भी ऐसा नहीं होता है कि इसकी पेरीफेरी पर सीटी वैल्यू ज़्यादा होगा और सेंटर पे सेंटर पे कम होगा, ये भी क्वेश्चन गलत है। और ऑप्शन डी भी गलत है कि कोई भी ब्राइटर पिक्सल या फिर पिक्सल की ब्राइटनेस में, पिक्सल के कॉन्ट्रास्ट में कोई भी डिफरेंस नहीं आएगा। ऐसा नहीं है कि सेंटर ऑफ द पेशेंट पे ज़्यादा होगा और इस पर कम होगा। तो option A will be the answer कि पॉली एनर्जेटिक बीम के कारण जो आर्टिफैक्ट होगा वो होगा beam hardening artifact. Next question will be Fourth generation CT scanners use the following configuration. A translate tube and rotating detectors, option B rotating tube and rotating detectors, option C only rotating detectors, option D only rotating tube. तो इसमें क्या क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जो फोर्थ जनरेशन का ct scan है उसके अंदर किस टाइप के कॉन्फ़िगरेशन, किस टाइप का अरेंजमेंट होगा कि ट्यूब मूवमेंट करेगी या डिटेक्टर मूवमेंट करेंगे, दोनों मूवमेंट करेंगे या दोनों ही नहीं करेंगे। तो इसके अंदर आंसर जो होगा वो होगा option number D, only rotating tube. कि देखो थर्ड जनरेशन तक जो था, थर्ड जनरेशन तक जो था उसके अंदर क्या था, थर्ड जनरेशन में क्या था कि डिटेक्टर भी मूव कर रहा था और ट्यूब भी मूवमेंट कर रही थी, डिटेक्टर भी और ट्यूब भी, ठीक है। तो इसके कारण जो आर्टिफैक्ट प्रोड्यूस हो गया था वो हो गया था रिंग आर्टिफैक्ट, क्योंकि मिस कैलिब्रेशन हो गया था डिटेक्टर का और एक्सरे ट्यूब का। तो इस रिंग आर्टिफैक्ट से ओवरकम करने के लिए जो हमने फोर्थ जनरेशन ct scan बनाई थी, इसके अंदर एक स्लिप रिंग टेक्नोलॉजी भी रखी थी और प्लस साथ में जो इसके अंदर एक चेंज किया था वो ये किया था कि डिटेक्टर को स्टेशनरी कर दिया था। बहुत सारे डिटेक्टर्स का नंबर, नंबर ऑफ डिटेक्टर्स को बढ़ा दिया था, बट उनको स्टेशनरी कर दिया था, यानी एक जगह पर रोक दिया गया था और जो एक्सरे ट्यूब थी सिर्फ वही रोटेट करी थी 360 डिग्री। तो फोर्थ जनरेशन ct scanner में क्या होगा, only rotating tube, tube will be, tube will be only rotating, C detector जो होंगे वो स्टेशनरी होंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा, a Hounsfield unit, option number A has a value from minus hundred to plus hundred, has a value of minus five hundred to plus five hundred, option C is the numerical value of pixel, option D is the numerical value of anode heat generated. तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। ये जो भी पिक्सल होते हैं, पिक्सल जो होते हैं उसकी एक न्यूमेरिकल वैल्यू को, यानी जो सी सी टी डेंसिटी इसको अपन कह सकते हैं, टिश्यू डेंसिटी होते हैं उसको बताते हैं। ऑप्शन ए गलत है क्योंकि हंड्रेड या फाइव हंड्रेड इसकी कोई भी नहीं होती है, इसमें बहुत सारी वेरीज होती है, minus thousand to plus thousand इसकी ये वेरी करता है, ठीक है। तो option number C will be the correct. तो हम बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which of the following Hounsfield unit HU values most closely represents the value for blood? तो मैंने आपको पहले भी एक टेबल बताई थी इससे प्रीवियस वाले वीडियो में, या फिर आप इसके अंदर के थैलन की जो अपन बुक पढ़ते हैं उसके अंदर भी आप इसकी देख सकते हैं, एक टेबल दी हुई है सीटी वैल्यूज़ के लिए। तो उसके अकॉर्डिंग जो ब्लड की जो सीटी वैल्यू होनी चाहिए वो होती है twenty H U, twenty Hounsfield unit. Next question, if the smaller the scan field size in CT, the option A better the resolution, option B faster the scan time, option C less risk of motion, option D all of the above. तो जब जितना ज़्यादा स्कैन फील्ड साइज यानी जितनी ज़्यादा स्लाइस की थिकनेस है आप बोल सकते हैं, जितना ये जितना मान लीजिए इतना स्कैन करना है या फिर इतना सा स्कैन करना है, जितना छोटा होगा उससे क्या होगा, रिजोल्यूशन विल बी बेटर, कि आपको कोई भी जो भी पार्ट ऑफ इमेज हो बहुत अच्छे से दिखेगा, रिजोल्यूशन बहुत अच्छे से होगा, स्कैन टाइम भी जल्दी होगा। इतने को स्कैन करने में और इतने से को स्कैन करने में इसमें तो कम टाइम लगेगा ना, तो faster the scan time, less risk of motion, motion का भी कम रिस्क होगा क्योंकि बहुत जल्दी स्कैन हो जाएगा तो मोशन इतना डिटेक्ट नहीं हो पाएगा। तो ऑप्शन जो इसका आंसर होगा वो होगा option number will D, all of the above.
ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा type, type of tube detector movement in third generation CT scanner. अभी अभी मैंने आपको बताया था कि जो थर्ड जनरेशन ct scan होता है उसके अंदर जो ट्यूब डिटेक्टर का मूवमेंट था वो ये था कि एक्सरे ट्यूब, एक्सरे ट्यूब भी मूव कर रही थी और डिटेक्टर्स भी मूव कर रहे थे, दोनों रोटेट कर रहे थे। तो इसका आंसर होगा B, rotate rotate. X-ray tube भी will be rotating and detectors also will be rotating. ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा which of the following statements is correct about xenon gas detector used in CT। ठीक है, तो दो टाइप के, option A absorbs 100% photons reaching the detector, option B least stable, option C highly expensive, option D pressurised xenon gas fills hollow chamber to produce detector that absorb 60 to 87% of photons reached. तो इसमें देखिए कि जो जिनॉन गैस डिटेक्टर होता है, जिनॉन गैस डिटेक्टर मतलब दो टाइप के डिटेक्टर जो होते हैं ct scan के अंदर हमने पढ़े थे, आयनाइजेशन चैम्बर और सॉलिड स्टेट डिटेक्टर। ठीक है, सॉलिड स्टेट डिटेक्टर। तो ये जो जिनॉन गैस डिटेक्टर आता है वो आता है आयनाइजेशन चैम्बर के अंदर, आयनाइजेशन चैम्बर के अंदर आता है। और इसके जो, इसका जो यूज़ होता है, मतलब इसका जो, अ, करेक्ट इसके बारे में होगा वो क्या होगा कि 100% फोटोन रीचिंग द डिटेक्टर नहीं, इसकी डिटेक्टर एफिशिएंसी एसएसडी यानी जो सॉलिड स्टेट डिटेक्टर यूज़ किए जा सकते हैं उसके, उसके कंपेरेटिवली इसकी जो डिटेक्ट, अ, एब्जॉर्प्शन एफिशिएंसी जो होती है या डिटेक्टर एफिशिएंसी जो होती है वो कम होती है, 100% नहीं होती है। लीस्ट स्टेबल नहीं, या एसएसडी के कंपैरिजन में या फिर और अदर, अ, चीज़ों के कंपैरिजन में ये ज़्यादा स्टेबल होते हैं। हाईली एक्सपेंसिव नहीं, एसएसडी वही अगर अपन देखें सॉलिड स्टेट डिटेक्टर के कंपैरिजन में ये ज़्यादा, अ, लीस्ट मतलब जो ये चीप होते हैं उसके कंपैरिजन में ये चीप होते हैं। SSD will be more expensive. Option D pressure xenon gas fills hollow chamber, ये, ये वाला ऑप्शन डी जो है वो विल बी द राइट कि जो हॉलो चैम्बर को फिल करने के लिए हमें जिनॉन गैस को प्रेशराइज करना पड़ता है, तो इसकी जो फोटोन्स रीच जो होती है, फोटोन्स रीच जो होती है वो, अ, फोटोन रीच जो होती है 60 टू 70% ऑफ फोटोन रीच की इसकी डिटेक्टर एफिशिएंसी जो होती है 60 टू 87% ही हो पाती है। ठीक है, तो option D will be the correct answer. Basically xenon gas detector, इसमें क्या समझाना चाहता है, जिनॉन गैस डिटेक्टर जो होता है ज़्यादा स्टेबल होगा, ठीक है, और हाई एक्सपेंसिव भी नहीं होता, चीप होता है। इसके अलावा जिसकी डिटेक्टर एफिशिएंसी होती है वो 60 टू 87% इसकी डिटेक्टर एफिशिएंसी होती है। तो option D will be the right answer. Next and last, uh, question of the, uh, of today's video, in helical CT pitch is defined as, कि जो हेलिकल सीटी होती है उसके अंदर सीटी पिच जो अपन बोलते हैं कि जो सीटी पिच होता है वो क्या होता है।
A table movement in 360 degrees divided by beam width, patient dose in 360 degrees divided by beam width, reconstructed slice thickness divided by beam width, gantry angle with respect to the scan axis. तो इसका जो ऑप्शन होगा, ऑप्शन आंसर जो होगा ऑप्शन ए होगा। क्यों? कि जो पिच जो होती है उसका मतलब क्या होता है कि how much the table moves during the time it takes to cover 360 degree. मतलब कि टेबल का जब जैसे कि ये जो ट्यूब है जब वो एक्सरे 360 डिग्री घूमती है तो उस 360 डिग्री घूमने में टेबल ने कितना मूवमेंट किया है उसे जो कहते हैं वो कहते हैं पिच। ठीक है, तो ये इसका आंसर होगा A, table movement in 360 degree divided by beam width. ठीक है, तो आज के वीडियो के लिए जो था इतने क्वेश्चंस थे, 15 क्वेश्चंस। ठीक है, नेक्स्ट अपन आप मुझे बताइएगा कि जो नेक्स्ट वीडियो है वो कौन से टॉपिक पे मुझे बनाना चाहिए। Thank you for watching. और अगर आपको मेरा ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है, यूज़फुल लगा है तो please like, share and subscribe my video. और प्लीज़ अपने दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और प्लीज़ मुझे comment section में कमेंट करके बताते रहिए कि मुझे और कौन से टॉपिक्स पर वीडियो बनाना चाहिए। Thank you.